नमस्कार, स्वागत है आपका India News Sports में। मैं हूं मयंक और IPL 2023 की बात करते हैं आपसे। IPL 2023 का ऑक्शन भी है 23 दिसंबर को और इस बार BCCI ने ipl में एक नया रूल भी बोला है कि इस बार के ipl में एक नया रूल आएगा जिसे कहते हैं द Impact Player Rule. जी हां, Impact Player के साथ क्या है कि हर टीम को आ, मौका मिलेगा एक प्लेयर को सब्स्टिट्यूट करने का। जैसे हम फुटबॉल में देखते हैं कि सब्स्टिट्यूशंस होते हैं, वैसे ही प्रॉपर एक सब्स्टिट्यूट करने का एक प्लेयर का मौका मिलेगा जो कि अंदर आके बैटिंग या बॉलिंग भी कर सकता है। तो इस प्लेयर का, इस रूल के हिसाब से एक टीम को चार सब्स्टिट्यूट प्लेयर टॉस के टाइम पे अनाउंस कर देने हैं और उन चारों में से ही कोई एक Impact Player आप यूज कर सकते हैं। Impact Player किसी भी ओवर कंप्लीट होने के बाद ही आ सकता है, किसी ओवर के बीच में नहीं आ सकता है और 14 ओवर या उससे पहले ही आपको अपने Impact Player को मैदान में बुलाना होगा, उसके बाद आप नहीं बुला सकते, आखिरी के मोमेंट पे आप नहीं बुला सकते। और अगर आपके टीम में चार ओवरसीज प्लेयर प्लेइंग 11 में खेल रहे हैं तो Impact Player आपका Indian प्लेयर ही होना चाहिए, ओवरसीज प्लेयर नहीं हो सकता है। ओवरसीज प्लेयर Impact Player तभी बन सकता है जब आपके टीम में आप प्लेइंग 11 में चार से कम ओवरसीज प्लेयर खिला रहे हैं, यानी तीन प्लेयर खिला रहे हैं या दो ही ओवरसीज प्लेयर खिला रहे हैं, तब Impact Player आप ओवरसीज प्लेयर को बुला सकते हैं, वरना सिर्फ भारतीय खिलाड़ी ही Impact Player बन सकता है। तो ये काफी नया रूल है जो इस बार BCCI ने ipl में इंट्रोड्यूस किया है। इसको लेके काफी स्पेकुलेशंस भी चल रहे हैं कि कौन-कौन से प्लेयर्स जो हैं वो Impact Player के रूप में निखर कर आ सकते हैं, क्योंकि पहली बार cricket में ऐसा देखने को मिलेगा कि एक प्लेयर को सब्स्टिट्यूट करके लाया जा रहा है जो कि बैटिंग बॉलिंग भी कर सकता है। और हाँ, एक और बड़ी बात कि ये जो सब्स्टिट्यूट प्लेयर होगा, ये जो Impact Player होगा, ये फील्डिंग सब्स्टिट्यूशन से अलग होगा। जैसा हमने अनुमान देखा है कि खेल के बीच में कोई, कोई प्लेयर जब मैदान से बाहर जाता है उसके जगह पे एक सब्स्टिट्यूट फील्डर आता है, तो ये फील्डर से अलग होगा Impact Player, यानी कि Impact Player का सब्स्टिट्यूशन जो है वो फील्डर्स में नहीं गिना जाएगा। Impact Player आके या तो आपको बैटिंग में हेल्प करेगा या बॉलिंग में हेल्प करेगा, तो एक प्रॉपर प्लेयर की तरह वो खेलेगा, सिर्फ फील्डिंग करने नहीं आएगा। तो बहुत ही कमाल का एक रूल है, बहुत इंटरेस्टिंग रूल है। हमने अनुमान फुटबॉल में बहुत देखा है कि फुटबॉल में प्लेयर सब्स्टिट्यूट होते हैं, लेकिन cricket में पहली बार एक Impact Player का एक ने, काफी नया कॉन्सेप्ट लेके आई है BCCI और बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा ये। और जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि भारतीय खिलाड़ी होगा, अगर आपके टीम में ऑलरेडी चार ओवरसीज प्लेयर खेल रहे हैं तो। तो भारतीय खिलाड़ियों की डिमांड बढ़ जाएगी इससे ऑक्शन में, मेरे हिसाब से तो बढ़नी चाहिए डिमांड। जैसे जगदीशन जैसे खिलाड़ी हो गए या फिर जो भी अनकैप्ड प्लेयर्स हैं भारत के, उनकी डिमांड थोड़ी बढ़ेगी, जो एक इंपैक्ट ला के दे सकते हैं आपको आखिरी के कुछ मिनट, कुछ ओवर्स में। लेकिन हाँ, चौदह ओवर से पहले ही या चौदह ओवर तक ही आपको अपना इंपैक्ट प्लेयर इंट्रोड्यूस कर देना है अगर आपको करना है तो, उसके बाद आप नहीं कर सकते। और टॉस के टाइम पे ही आपको चार प्लेयर घोषित करने होंगे, जिसमें से आप सिर्फ एक प्लेयर को इंपैक्ट प्लेयर बना के ला सकते हो। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग एक कॉन्सेप्ट है, बहुत नया एक कॉन्सेप्ट है जो कि बहुत मजा देने वाला है इस बार ipl में। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्टर प्ले करेगा, बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल हो सकता है इस बार का ipl इस पर्टिकुलर रूल के कारण, क्योंकि आप सोचिए अगर ipl का फाइनल मैच चल रहा है, दोनों ही टीमें बिल्कुल मतलब बिल्कुल बराबरी का मुकाबला चल रहा है, चौदह ओवर से प्लेयर को एक चौदह ओवर से पहले कोई एक ऐसा इंपैक्ट प्लेयर आए जो गेम को पलट दे, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग ये एक फैक्टर होगा और बहुत ही मजा आएगा इस बार ipl में। तो यही है इंपैक्ट प्लेयर का रूल। तो जो की पॉइंट्स है इंपैक्ट प्लेयर के रूल के वो यही है कि पहला, चौदह या चौदहवें ओवर या उससे पहले आपको इंपैक्ट प्लेयर इंट्रोड्यूस कर देना है अगर आपको करना है तो। सिर्फ एक ही प्लेयर जो है वो इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर आ सकता है और चार प्लेयर्स एज ए सब्स्टिट्यूट आपको टॉस के टाइम पे ही कैप्टन को बता देने होंगे और उन चारों में से ही कोई एक इंपैक्ट प्लेयर बनेगा। अगर आपकी टीम में चार या चार ओवरसीज प्लेयर ऑलरेडी प्लेइंग इलेवन में हैं तो आप इंपैक्ट प्लेयर को इंडियन प्लेयर ही चूज करना पड़ेगा। ओवरसीज प्लेयर आप लेके तभी आ सकते हैं एज एन इंपैक्ट प्लेयर अगर आपकी प्लेइंग इलेवन में चार से कम ओवरसीज प्लेयर खेल रहे हैं। तो ये है बेसिक रूल्स। और जो फील्डर्स होते हैं, जो सब्स्टिट्यूट फील्डर्स होते हैं, उनसे अलग है ये इंपैक्ट प्लेयर। तो ये पांच की पॉइंट्स जो है वो है impact player rule for IPL। तो बहुत ही मजा आएगा, एक नया कॉन्सेप्ट, एक नई चीज हमें देखने को मिलेगी ipl में इस बार। इंटरेस्टिंग रहेगा ये काफी ज्यादा, तो बहुत मजा आने वाला है। और बिल्कुल फॉलो करते रहिएगा ipl के रूल को। ipl में इस बार देखना होगा कि कौन-कौन से प्लेयर्स इंपैक्ट प्लेयर के रूप में निखर कर आ सकते हैं। बहुत सारे नाम हमें ऐसे भी हमें लगता है कि आ सकते हैं, जैसे कि वेस्ट इंडीज के जो खिलाड़ी होते हैं निकलस पूरन वगैरह, जो कि एंड में आपको बड़े हिट्स लगा के दे सकते हैं, उनको as an impact player introduce किया जा सकता है अगर जरूरत पड़ी तो। तो बहुत मजा आने वाला है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक जरूर करें, कमेंट करके हमें बताएं कि आपके हिसाब से कौन-कौन से प्लेयर्स हैं जो एज एन इंपैक्ट प्लेयर बहुत अच्छा इंपैक्ट डाल सकते हैं ipl के मैचेस में। और बिल्कुल कमेंट करके हमें और भी बताएं कि और कौन-कौन से टॉपिक्स पर हम आपके लिए वीडियो लेके आ सकते हैं। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। देखते रहिए India News Sports. शुक्रिया।